हेलो दोस्तों बहुत सब्सक्राइब करने वाले हैं आज हम बात करने वाले हैं रूट मोवाइल आईपयों में आपको एपलाई करने का तो कल एक्स का थर्ड एंद लास्ट डे है करने के लिए तो इससे लेटेड हम कुछ बाते कर लेते हैं कि क्या इसका चल रहा है कि आपको अप्लाई करना चाहिए कितना लोगों ने अभी तक कि अप्लाई किया है कितना नहीं किया है कि अब लोग अभी भी इसमें काफी बुलिश है लाइक हैपिएस्ट मैंड आईपयों की तरह है तो आईए सारी इंफोर्मेशन चानते हैं तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फिर एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप हमारे चैनला बॉस फिने शेयर बजाल को सब्सक्राइब करिया शेयर करिये दोस्तों के साथ फ्रेंडस के साथ आकि आपके रिलेटिव के साथ आकि आपको इस तरीका की बैतरी इंफोर्मेशन और शेयर बजाल से लिटरी मिलती रहे तो आईए सीधे IPO की तरफ हम information की तरफ चलते हैं तो जैसे कि आपको पता ही है कि आज news आईए आज second day था तो root mobile IPO subscribe four times on day two तो NDTV ने बता है कि four times ये subscribe हो चुका है आज दूसरा दिन था तो आज subscribe हो चुका है तो आईए देखते हैं इसके information चान रहते हैं क्या है क्या है और रेडी मैंने आपर कल वीडियो बनाई थी morning में ही वीडियो में अपलोड करी है उसमें मैंने mostly सारी information रूट मॉबाइल से लेटेट दे दिये फिर भी मैं एक बार repeat कर देता हूँ कि रूट मॉबाइल ओटीप जो आपके मॉबाइल में आते हैं as well as आपको अलग-अलग emails आते हैं जिससे आप connection हो जाते हैं फिर OTP आते हैं messages आते हैं even OTT प्लेटफॉर्म है like Amazon, Netflix, Z5 अलग-अलग प्लेटफॉर्म हैं उन्हें भी अपनी service प्रोवाइड करती हैं तो काफी सारी और इसके अलाग cloud communication में भी यह काम करती है तो इसका business model है जो काफी unique है काफी अच्छा unique business model है बट इसके इलावा इसके काफी 2-3 competitor भी है like Tata Communication और और भी बहुत सारे इसके competitor है तो मार्केट में जो अभी available है तो जैसे कि आपको बता ही है कि skype का second day था तो आईए इसे लेट कुछ बाते कर लेते तो बताना चाहता हूं कि apply करने का जो डेट था 9 September 2020 सब्सक्राइब करने के लिए तो कल लाज दिन है तो मैं आपसे चाहूंगा कि 12 बज़े तक या 12 बज़े से पहले आप इसे आप कर लीजिए इसे apply करना है तो और apply करना चाहिए नहीं से लेटे नम बाते करने वाले तो price range जैसे कि आपको बताए 345 तो 350 रुपीस का price range है और face value 10 रुपे की रख रखी है इसकी ओके और 40 equity shares की इसमें बोली लगेगी एक bid में ओके तो मदब आपको एक पुर्ट लेना पड़ेगा 40 equity shares का तो जैसे की बात कर लेते है कि IPO ला क्यों रहे क्योंकि reason तो होगा ना कि IPO ला क्यों रहे तो IPO लाने का simple सा reason यही है कि root mobile will utilize the proceed of the fresh issue of the repay existing debt तो इनके ओपर कुछ करज है वो repay करेंगे इसके इलावा मॉंबई में एक office खरीदने वाले उसमें इसके आवा कुछ नया चोटी-चोटी जो companies होगी इनके जो business करते होगी उसे खरीदने में और कुछ corporate का purpose होगा इसके लिए IPO ला रहे है ओके financials की बात कर लेते हैं इसके तो root mobile earned total revenue of 968.1 crore from financial year 20 on the book of rupees 852.37 crore in financial year 90 तो 2019 में इनका financial year में लगबा 853 crore रूपीज का इनका revenue था जो की 2020 में बढ़के 978.10 crore हो गया है okay profit की बात की जाए profit after tax bet की बात की जाए तो जहाँ पर निका last year 54.53 crore रूपीज था वह अभी बढ़के लगबाग 79.1 crore हो चुका है during the period और इसी की बात की जहाँ पर यह कोरोना से हम सब लोग अलग अलग company जहाँ पर काम नहीं कर पा रही थी और काफी परेशान है companies okay तो वही पर ही इस company ने लगभग लगभग देखिये जून quarter में ही अभी के जून quarter में 312.29 crore रूपीज का इन्होंने revenue किया है जिसमें 85% was the form from export तो from export तो आपको इसके बारे में बता देता हूं but इससे पहले में आपको बता देता है कि इनका profit कितना है लगभग 26.93 crore रूपीज का इनको इसमें profit हुआ है केबल इसी quarter की बात कर रहा हूं मैं एक year की बात नहीं कर रहा हूं तो export से बतानों चाहता हूं कि इनके जो business है इनका business जो है mostly भार से है जो foreign country से है और जो कि इसमें दो disadvantage में देती है क्योंकि 75% of the revenue जो आता है 75% revenue का इनको telecommunication से को ही देना पड़ जाता है as well as 75% revenue जो आता है वो top 5 companies से आता है जो एक disadvantage है इनके अभी तक लगभग 30,000 plus customer base है इनका अभी customers इनके रहे अभी तक की history में जून के जून तक तो काफी positivity भी है और थोड़ा जा negativity यह कह सकते है कि इनके कुछ ही client ऐसे है जिनसे इस business है अगर उनने pullback कर लिया कभी तो इनका revenue सीधा घटता हूँ नजर आएगा तो यह सारी बाते है okay as well as currency में भी fluctuation होता रहता है जैसे कि आपको देख रहा है export से इनका revenue हुआ है 85% तो अगर dollar का rate कम हो गया तो revenue कम आएगा वहीं पर dollar का rate बढ़ गया तो revenue अच्छा भी आएगा तो यह सारी बाते इस company से related थी okay जो मैं इनको आपको बतानी ज़रूरी थी इसके अलावा एक information ओर है gray market already मैं आपको बता चुका हूँ क्या होती है तो gray market में इंडो-China tension pullback gray market premium of root mobile तो simple सी बात यह है यह gray market में एक ही और एक बार decide करता है कि पता चल जाता है कि हां क्या होने वाला है market में इसे कुछ listing gain मिलेगा या नहीं मिलेगा 21st March को इसको list होगा जैसे ही है तो मिल पाएगा या नहीं तो इसमें gray market ने pullback कर लिया पुर gray market में आपने हाथ खीच लिये और कह दिया है कि भाई यह इंडो-China जो टैंशन चल रही है इसके premium में शायद कुछ फरक पड़े पहले हो रहा था कि 32-35% तक का इसमें listing gain मिल जाएगा बट अभी सुनने में आ रहा है कि केवल 10-15% ही इसको listing gain मिले और यह देखना हमें जल्द ही हमें पता चल जाएगा तो आई यह नीज भी पढ़ देते एक बार तो यहाँ पर अभेज जोशी एग गुजरात-based independent dealer है of unlisted share, unlisted share मतलग जो grey market है, okay said the China India का face-off चल रहा है has lead uncertainty in the market, okay leading the premium stability at current level however the primary market is still fencing the issue he said the IPO is worth investing for listing gain as well as long term holding तो देखो अगर long term के लिए चल लेना है तो आप ले सकते हो और इसमें थोड़ा सा खत्रा भी है क्योंकि अगर कुछ negative हो जाती है क्योंकि अभी 11 तारिक को बंद हो जाएगा 21 को list होगा 10 days का gap है अगर कुछ negative होती होता है तो market में यह आपको listing gain भी शायद ना मिला लाइक SBA card IPO में हुआ था मैंने उसके related video बना रखी है तो आप जाके एक बार देख सकते है SBA card IPO vs Rosary Biotech IPO तो उसे भी देख सकते है उससे आपको एक अंदाज मिल जाएगा कि क्या हुआ है क्या हो सकता है तो यही सारी बाते थी तो इस reason से बट अगर long term का provision रखते तो काफी लोग कह रहे है कि long term में काफी अच्छा गेनिया दे सकता है तो worth investing हो सकती है तो अगर खत्रों के खिलाडियों के लिए कह सकते है कि यह share यह IPO में apply करना हो जाएगा तो अगर आप खत्रों के खिलाडियों है अगर आप तो risk ले सकते हैं 10 days में क्योंकि कुछ भी हो सकता है तो आप इस IPO के लिए जरूर जा सकते है आपको बताना चाहता हूं कि QIB जो 50% जिन के लिए रखा गया था तो उन्होंनों कुछ जादा अभी तक second day में कुछ दिखाया नहीं है बट हां आपको बताना चाहता हूं कि बहुत जल्दी कल के दिन में ही मतलब कल के दिन में ही QIB और बड़े-बड़े non-institution investors होते हैं आपको पता चलेगी तो अभी कुछ खास उन्होंने apply नहीं किया है उनका mood अभी दिखनी रहा है बट कल के दिन में आपको दिख जाएगा दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो इस वीडियो को लाइक करें कमेंट करें शेयर करें अपने दोस्तों के साथ इसमें इन्वेस्ट करना है कि नहीं मैंने आपको सब बता दिया है इसकी negativity as well as positive part और अगर वीडियो इन्फोर्मेशन अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को भी बहुत सब्सक्राइब करें शेयर करिए दोस्तों के साथ अपने फ्रेंड के साथ फ्रेंड के साथ ताकि इस तरहीं की बैतरी इन्फोर्मेशन आपको मिलती रहे थैंकी सो मुच गद्ब्लेस